तो चलिए हम पढ़ते हैं मेरा गाँव। गाँव सभी को अपना प्यारा होता है। तो आइए जानते हैं कि गांव में क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं और गांव की क्या-क्या खूबियां होती हैं। चूँकि भारत एक गांवों का देश है तो चलिए हम लोग पढ़ते हैं कविता मेरा गांव। आना मेरे गांव में, नदी किनारे गांव है मेरा, बैठ के आना नाव में। चूँकि एक बच्चा है जो दूसरे बच्चे से कहता है कि मेरे गांव में आना और वो भी नाव के सहारे आना। आगे कहता है कि गाड़ी मोटर भी चलती है अब पूरी रफ्तार में। कह रहा है कि पहले है जो कि गाड़ी मोटर नहीं चलती थी, लेकिन अब सड़कें है जो कि अच्छी हो गई हैं, ठीक ठाक ढंग से हो गई हैं और पूरी रफ्तार में मोटर गाड़ियां चलती हैं। चुन्नू मुन्नू मुनिया खेले अमराई के छांव में। कह रहा है कि जो भी गांव के बच्चे हैं, चुन्नू मुन्नू मुनिया, वह आम के पेड़ के नीचे खेलते हैं। सभी लोग कर लोग मिलकर रहते, रहे नहीं अलगाव में। कह रहा है कि सभी लोग मिलकर रहते हैं, चूंकि गांव में है जो कि सद्भाव रहता है, एक दूसरे से प्रेम रहता है और सभी लोग मिलजुल के रहते हैं। यहाँ न कोई हाट सिनेमा घूमे घूमे खेत बागान में। कह रहा है कि मेरे गांव में कोई बाजार या सिनेमा नहीं है, यहाँ घूमने के लिए है जो कि खेत खलिहान बाग बगीचे हैं। जब जाते हैं खेत घूमने मिट्टी लगती पांव में। कह रहा है कि जब हम लोग खेत घूमने जाते हैं तो हम लोगों के पैरों में है जो कि मिट्टी लगती है। भीड़ भाड़ और शोर-शराबा होता नहीं कहीं गांव में। कह रहा है कि गांव में है जो कि शोर-शराबा या भीड़ भाड़ नहीं देखने को मिलता है। गांव है जो कि एक शांतिपूर्ण जगह है और वह इतना शांतिपूर्ण जगह है कि कोई भी भीड़ भाड़ या शोर-शराबा देखने ताकने को नहीं मिलता है। मचती उस दिन धमाचौकड़ी मेला हो जब गांव में। कह रहा है कि उस दिन बच्चे हैं जो कि खूब उछल कूद और खेल कूद करते हैं जिस दिन गांव में मेले लगते हैं। जैसे मेले आपको है जो कि मकर संक्रांति के लगते हैं या रामनवमी के लगते हैं, ईद पर लगते हैं, तो उस दिन है जो कि खूब बच्चे हैं जो कि धमा चौकड़ी मचाते हैं, उछलते कूदते हैं और गांव में चहल पहल लगती है जिस दिन मेला लगता है। जब भी लगे गांव में मेला आना मेरे गांव में। बच्चा कहता है कि जब भी मेरे गांव में मेला लगे उस दिन आके मेरे गांव की रौनक को देखना, खुशहाली को देखना। करा कि आना मेरे गांव में साथी, आना प्यारे गांव में। करा है कि मेरे दोस्त, मित्र या साथी, तुम ज़रूर मेरे गांव आना, क्योंकि गांव में बहुत सारी खूबियां हैं और देखने के लिए तुम ज़रूर आना। गांव में नदी मिलेंगी, पहाड़ मिलेंगे, फिर है जो कि सद्भाव मिलेगा, एक दूसरे से प्रेम व्यवहार मिलेगा और घर मकान जो भी होंगे, कच्चे के भी रहते हैं और पक्के के भी रहते हैं, हम लोग एक दूसरे के काम भी आते हैं। तो यह कविता यहीं समाप्त होती है। आगे कुछ इसके प्रश्न उत्तर को हम देख लेते हैं। चलिए, प्रश्न पहला होगा कि आपके गांव का क्या नाम है? तो आप सभी बच्चों को अपने गांव का नाम याद होगा, आप जरूर लिख दीजिएगा, यह मुझे पूरी उम्मीद है। दूसरी है कि आपको गांव में क्या अच्छा लगता है? तो हम सभी को अपने अपने गांव की कुछ खूबियां महसूस होती हैं और उस खूबियों को हमको लिखना है। जो भी अच्छे लगते हों, नदी हो, तालाब हो, पोखरे हों या कहीं हाट बाजार लगता हो, तो ये सभी चीज़ें आपको अच्छी लगती होंगी, तो आप उसको ज़रूर लिख दीजिएगा। अपने गांव या शहर के आसपास की नदी, तालाब या झील के नाम बताएं। जिन बच्चों के गांव के अगल-बगल नदियां बहती हों या तालाब हो गांव में या झील हो, तो उसका नाम ज़रूर आप लोग लिख दीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। करा कि पाठ में वर्णित गांव के बारे में नीचे कुछ बातें लिखी गई हैं, उनमें कुछ सही है तथा कुछ गलत। उन्हें पढ़कर सामने दिए गए कोष्ठ में सही या गलत का चिन्ह लिखें। गांव तक सड़कें बनी हुई हैं, तो बहुत सारे बच्चों के गांव की सड़कें पक्की अब हो गई होंगी, तो उसमें सही का टिक लगा सकते हैं। गांव नदी किनारे है, तो जिन जिन लोगों का गांव नदी के किनारे है वो सभी अपने इसमें टिक लगा सकते हैं। गांव में सिनेमा हॉल है, यह गलत होता है, चूँकि गांव में सिनेमा हॉल नहीं होता है, जब भी होता है तो शहर में सिनेमा हॉल होता है। गांव में बगान नहीं मिलता है, यह गलत है। गांव में है जो कि बगान बगीचे जरूर होते हैं, तो इसमें हम टिक करेंगे। गांव में मेला भी लगता है, तो बच्चों आगे आप लोग कविता में पढ़ चुके हैं, चूँकि गांव में मेला लगता है, यह प्रति गांव में नहीं लगता है, लेकिन ऐसा होता है कि 10-20 गांवों पर किसी न किसी उत्सव या माहौल पर है जो कि मेला लगता है, तो इसको भी हम लिख देंगे, सही है। चलिए, एक जैसे अर्थ वाले शब्दों को मिलाना है, तो पाँव का जैसे मिला दिया गया है पैर, बगान का बगीचा होगा, छांव का छाया होगा और पड़ाव का हो जा ठहराव। तो बच्चों हम उम्मीद करते हैं कि आपको कविता के अर्थ एवं प्रश्नों के कुछ प्रश्नों के उत्तर आपको जरूर पता हो गए होंगे। तो चलिए अब इसी के साथ इस प्रश्न उत्तर को भी हम समाप्त करते हैं अगले पाठ के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद।